तीस परसेंट टीडियस तीस परसेंट टीडियस कट जाने वाला है दोस्तों एक बुरी खबार आ रहा है फैंटसी गेम खेलने वाले लगों के लिए आपने जैसे ड्रिम 11 हो गया वीजन 11 11 सरकिल कई सारे ऐसे एप हैं फैंटसी एप हैं किर्केट फुटवर्ल होकी लोग उपर के जो एमाउंट है दस हजार से उपर का जो नेट प्रॉफिट था आपका वीनिंग अमाउंट उस पे मात्र पहले तीस परसेंट टीडियस लगता था लेगिन वह आप जो है एक अप्रिल से नया रूल सरकार ने लागू कर दिया है इंकम टेक्स डिपार्टमेंट के तरफ से एक नोटिफिकेशन आया है और फैंटेसिक गेम बाले ने भी इसको लेकर मैसेज दिया है अलर्ट किया है जैसे आप दो सो रूपया का भी प्रॉफिट करते हो जीते हो विनिंग करते हो तो उसको भी आप विड्रॉल करते समय जो है ना आप देखोगे कि वहां आ 255 रुपय लगा हुआ था 200 रुपया जीते तो निट प्रफिट आपका 1500 रुपया 111 रुपया ही बनता है उस 200 रुपया के मांट को जो आप अगर विड्रॉ करते हो तो आपको फ्लैट वहीं इंस्टेंट 30% मतलब 45 रुपया कट जाने वाला है तो आपका एकाउंट में ज ख़बर लेकर आता रहता हूं तो आप लोगों को जानना चाहिए जैसे मैंने निव्स देखा और अपडेट हुआ तो मैं सोचा कि आप लोग को ही बता दूं तो यह निश्चित रूप से बुरी ख़बर है ड्रीम 11 और खेल कर गेम खेल कर फेंटासी में लोग अपने कई बार नीज सुना होगा एक करोड जित गया पचास लाग जित गया फिस लाग जित गया दो करोड जित गया जैसा कि अभी भी आई पील का सीजन चल रहा है लोग घेल रहे हैं जीत रहे हैं बिल्कुल सही तो हैब भी अमांट को एगर जीता है तो वहां फरक नहीं पड़ता दस लाग जीत जाएं मेरा मानना है लोग निशितरूप से चाहते हैं एक करोड करोड नहीं दस लाग जीत जाएं तो ओ Absolutely लोग जीतना है तो फरक नहीं पड़ता है है लेकिन बहुत छोटा से माउंट अगर हजार दूहजार पांत सो रिपे को जीता है वहां अगर तीस परसेंट लग जाए तो कितना मुश्किल हो सकता है कितना यह